यह देखिए इसे पराठा बन के तयार है पनीर का आप और इसका प्रोसेस क्या है आगे वीडियो में देखिए नमस्कार मैं रश्मी मिश्रा रश्मी खजाना में एक लिक्विटी डोस से पनीर का पराठा या चिल्ला कही है बना रहे हैं तो उसके लिए हमने एक प्याज को और एक हरी मिर्च को बारिक काट लिया है और आप चाहें तो इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं लाल मिर्च भी डाल सकते हैं आप अपने स्वाद क्याने साथ मुझे हरी मिर्च पसंद है इसलिए मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ और इसमें थोड़ा सा भूना ये जीनरा पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला इससे उसका स्वाद बढ़ी आता है और हरा थनिया तो प्याज को एकदम बारीखी चौप करें तब ही अच्छा होता है अब म पाउन को डोरी मैंने मैता लिया इससे इसका टेक्शर अच्छा होता और ये ब्रिकफास्ट रेस्पी है और अगर आपके पास थोड़ी सी पनीर है तो ये पनीर को भर के ना बनाके एक लिक्विटी डो के साथ पराठे के रूप में बनाईए या चिल्ले के रूप में बन भी डाल देंगे सब कोई डाला और उसके बाद नमक स्वात के रसगें करके अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसको मिला लेंगे जादा एक साथ डालेंगे थो फेट लेए तो जैसे थोड़ा सा पानी डाला है कि इससे विसकर से ऐसे NFS से करके एकदम अच्छी दरसे इसको मिला लें और एक लिक्विड ड्रोग बन जाएगा और उसके बाद इसको हम तबे पे नॉन स्टिक इसमें से के गर्मा गरम आप चटनी के साथ अचारक्टिसकाद मीठी चटनी के साथ जैसे इंजॉय करना चाहे और इसका स्वाध पनीर के प्राठा से कम नहीं होगा पनीर का प्राठा और ये सेम चीज है लेकिन बनाने का तरही है डिफरेंट है अब इस तरह की कंसिस्टेंसी बन गई जैसे की चिल्ले की बनती है अब इसको अच्छी तरह से मैंने खोल के और उसको 10 मिनट रेष्ट करने देंगा अच्छी से आँटा फूल जाएगा मैदा भी फूल जाएग के लिए अब ये रिडी है और जब बनाएंगे आपको दिखाते हैं बनेगा और उसके बाद चटनी अचार के साथ करेंगे इस तरह से हम डालेंगे लिक्विड डो और उसी का चिल्ला या पराठे के रूप में पनीर का पनीर और आटे के साथ चाहे आटा यूज करिए चा इसको आप हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं मैंने मीठी चटनी के साथ सर्थ किया है तो आपको जैसा पसंद हो वैसा खाए बहुत इलाजवा बटेस्टी तो बनके तयार हो गया है मेरा पनीर का प्राठा बनके तयार है आप भी ऐसे बनाएं खाएं खिलाएं सब्सक्राइब करें चैनल को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें